पर हमने बहुत सारी बातें की है, आयन क्या होता है, sanyojkta kya होता है, ये सारी बातें हमने पीछे की है। अब हमारे पास कुछ तत्वों के परमाणुओं के आयन है, या बोले बेसिकली उसका sanyojkta दिया हुआ है। हमको रासायनिक सूत्र कैसे बनाते हैं आयनों और संयोजकताओं की सहायता से, ये यहाँ पर समझना है, और उस रासायनिक सूत्र का नामकरण कैसे करेंगे ये हमको समझना है। सबसे पहले कुछ बात जरूरी है उसको हम देख लेते हैं। यहाँ पर देखो हाइड्रोजन आयन, यहाँ पर प्लस है ना, पर सिर्फ एक प्लस चार्ज है, यानी इकाई धनावेश है, इसका मतलब इसकी sanyojkta एक होगा। पोटेशियम एक प्लस चार्ज है, इकाई धनावेश है, इसका मतलब इसकी sanyojkta भी एक होगा। मैग्नीशियम दो प्लस चार्ज है, दो धनावेश है, इसकी मतलब इसका sanyojkta भी दो होगा। एल्यूमिनियम पर तीन धन आवेश है, इसका मतलब sanyojkta भी तीन होगा। नाइट्रेट पर यहाँ पर देखो एक माइनस चार्ज है, इसकी sanyojkta एक होगा। ऑक्साइड पर दो माइनस चार्ज है, इसकी sanyojkta भी दो होगा। इतनी बातें तुमको क्लियर हो गई कि यहाँ पर आयन से तुम sanyojkta कैसे निकाल सकते हो, बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हो। अब यहाँ पर देखो कुछ लिखा, कुछ आयन प्लस में है, कुछ आयन माइनस में है, और सारे आयन का नाम लिखा हुआ है। तो नाम के साथ तुमको सारा का सारा आयन जो है तुमको याद रहना चाहिए, इतना हम तुमको बात कर लें। हालांकि किसी और वीडियोज में हम ये भी बात करेंगे कि नामकरण कैसे करते हैं, बट अभी सिंपल वे में अगर हम बात करें तो नाम के साथ तुमको क्या करना है, नाम के साथ, और अगर तुम प्लस माइनस याद रख सकते हो तो और भी ज्यादा बेहतर है। नाम के साथ प्लस माइनस के साथ तुम sanyojkta को यानी आयन को तुम क्या करो, याद करो, ठीक है। अब सवाल उठता है कि हम यहाँ पर सूत्र का निर्माण करेंगे कैसे, तो बिल्कुल आसान है सूत्र का निर्माण करना। आओ जरा देखते हैं, आओ जरा देखते हैं। जैसे हम एग्जाम्पल नंबर एक की बात करें तो ऑक्सीजन, यहाँ पर हम बात कर लेते हैं लिथियम और ऑक्सीजन के बारे में। हमको सपोज लिथियम और ऑक्सीजन से मिलकर जो कंपाउंड यौगिक बनेगा उसका सूत्र लिखना है और उसका नाम लिखना है। तो यहां पर देखेंगे लिथियम की sanyojkta कितनी है, एक है, एक है। ऑक्सीजन की sanyojkta यहां पर दो है। देखना जरा ऑक्सीजन की sanyojkta कितना है, ऑक्साइड आयन कितनी है, दो है, ठीक है। और इसका नाम क्या है, ऑक्साइड। क्या ना, आयन को भूल जाओ, क्या है, ऑक्साइड। और लिथियम वाले का देखो लिथियम आयन नाम है, लिथियम आयन नाम, ठीक है। इसका करो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तो ये तुम्हारा कुछ बनेगा L I two O, L I के साथ दो को लिखना है, ओ के साथ एक को लिखना है। क्रॉस में हम क्या करेंगे, लिखना है, क्रॉस में लिखना है, ठीक है। अगर हम रूल्स की बात करें, सपोज हमारे पास एक एटम बी है, दूसरा एटम ए है, दूसरा एटम बी है। एक की valencey एक्स है, दूसरी की valencey वाई है, ठीक है। तो valencey लिखेंगे, यहाँ पर हमको चिन्ह नहीं लिखना है, प्लस माइनस यहाँ नहीं लिखना है। अब क्रॉस में ए के साथ वाई को लिखेंगे और बी के साथ एक्स को लिखेंगे। कैसे, ए, ए वाई है ना, क्या लिखेंगे, ए वाई और बी एक्स सिंपली। इसके अलावा सबसे पहले अगर हम कोई आयनिक यौगिक बन रहा है ना, तो सबसे पहले यहाँ पर ये ए जो है ये धातु होगा, धातु का नाम पहले लिखेंगे, है ना, तो ए का नाम लिख देना है और then B का नाम लिखना है और प्लस आइड जोड़ देना है। क्या जोड़ देना है? आइड जोड़ देना है, ठीक है, आइड हमको जोड़ देना है। देखो उदाहरण, जैसे कि यहाँ पर लिथियम, तो लिथियम धातु है तो हमने लिखा बाबू लिथियम, और ये हो जाएगा ऑक्साइड। ऑक्सीजन का क्या हो जाएगा तुम्हारा? ऑक्साइड। ये नाम रखो ऑक्सीजन का, तुमको ऑक्साइड ही लिखना है। क्या लिखना है? ऑक्साइड। हालाँकि देखो एक बात हमेशा ध्यान रखना, हम बता दे रहे हैं, अगर कोई एक परमाणु है तो इसके लिए क्या लगाएँगे? मोनो। क्या लगाएँगे? मोनो। दो है तो डाई, तीन है तो ट्राई, चार है तो क्या टेट्रा, पाँच है तो पेंटा। बस पाँच तक ही जानते हैं हम लोग। क्या है अभी तुमको आगे जब हम करेंगे तो पता तुमको चलेगा। ये पहला उदाहरण है तुमको। दूसरा उदाहरण देखें, जैसे सपोज हमारे पास पोटासियम है और इसको ऑक्सीजन के साथ हमको एक कंपाउंड बनाना है, तो पोटासियम का valencey एक है, जरा गौर से देखना, पोटेशियम की valencey एक है, ऑक्सीजन का दो है। अब क्रॉस मल्टीप्लीके क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो के के साथ टू आ जाएगा, ओ के साथ वन आ जाएगा, तो के टू ओ बेसिकली हो गया। अब धातु है क्या? पोटेशियम, तो लिखेंगे पोटासियम, और यहाँ पर हो जाएगा हमारा ऑक्साइड। क्या हो जाएगा? अब देखो यहाँ पर क्या है ना कि एक अगर ऑक्सीजन एक होता है, एक परमाणु ऑक्सीजन का, तो उसके लिए मोनो लिखते हैं, बट यहाँ पर मोनो क्यों नहीं लिख रहे हैं? मोनो तब लिखेंगे जब एक से अधिक कंपाउंड बनेगा, तब डाई ट्राई फ्राई का फॉर्मूला आता है। अगर एक ही कंपाउंड बन रहा है तो डाई ट्राई फ्राई का फॉर्मूला नहीं आता है, ठीक है। चलो जी तीसरा उदाहरण देखेंगे। सपोज हमारे पास, सपोज हमारे पास यहाँ पर, यहाँ पर कैल्शियम के साथ कर रहे हैं, कैल्शियम ले और यहाँ पर ऑक्सीजन ले, तो यहाँ पर कैल्शियम का दो, ऑक्सीजन का दो, ठीक है। तो अब देखो दो दो दोनों हैं, तो इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में ले जाएँगे, दो से दो खत्म हो जाएगा, एक एक का रेशियो बना हमारा, तो इसका मतलब ये जो तुम्हारा सूत्र बनेगा CaO। अब चूँकि Ca धातु है, ऑक्सीजन अधातु है, इसका नाम होगा, सबसे पहले धातु का नाम लिखो कैल्शियम, और इसको बोलते हैं ऑक्साइड, यहाँ भी लिखा हुआ है क्या है? ऑक्साइड, तो लिखेंगे कैल्शियम, देन ऑक्सीजन को हम बोल देंगे ऑक्साइड। क्या बोल देंगे? ऑक्साइड। बातें समझ में आ रही है? समझ में आ रही है? आ जाओ जी। चलो कुछ और उदाहरण देखें। चलो चौथा नंबर का उदाहरण देखो, जैसे एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम है और यहाँ पर ऑक्सीजन है, तो एल्यूमिनियम का valencey थ्री, ऑक्सीजन का valencey दो, ऑक्सीजन का valencey दो, और यहाँ पर अगर हम क्रॉस करें तो एल्यूमिनियम के साथ दो आ जाएगा और ऑक्सीजन के साथ कितना आ जाएगा? तीन आ जाएगा। कितना आ जाएगा? तीन आ जाएगा। तो सबसे पहले धातु है एल्यूमिनियम, तो यहाँ पर लिखेंगे एल्यूमिनियम, और यहाँ से भी तुम्हारा नाम आ जाता है। देखो एल्यूमिनियम का एल्यूमिनियम आयन है तो एल्यूमिनियम लिख लिए, और ऑक्सीजन का यहाँ पर देखो ऑक्साइड, तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड।
क्या हो गया ये? Aluminium oxide. तो इस प्रकार से तुम क्या कर सकते हो, यहाँ पर यौगिकों का निर्माण कर सकते हो और उसका नामकरण कर सकते हो। आओ कुछ और उदाहरण से समझे कि कैसे यौगिकों का निर्माण करेंगे अलग-अलग संयोजकताओं वाले परमाणुओं के साथ। तो जो अभी तक हमने बात किया है वो ऑक्सीजन के साथ अलग-अलग दूसरे आयंस को लेकर के हमने कंपाउंड का निर्माण किया है। अब यहाँ पर देखते हैं क्लोरीन, यहाँ पर देखिए क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इस सब के साथ यदि हम कंपाउंड का निर्माण करते हैं तो किस प्रकार से होगा, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। देखो क्लोरीन है तो क्लोराइड, फ्लोरीन है तो फ्लोराइड, ब्रोमीन है तो ब्रोमाइड, आयोडीन है तो आयोडाइड। और इस पर जो चार्ज होता है ना ये माइनस होता है, कितना होता है? माइनस एक होता है, ठीक है, मतलब संयोजकता है सबका एक है। अब सपोज हमको क्लोरीन का निर्मा-, क्लोरीन और बनाना है, पहला उदाहरण देखते हैं, हमको बनाना है पोटेशियम और क्लोरीन के साथ। तो पोटेशियम का valencey एक, क्लोरीन की valencey एक, तो ये क्या बन जाएगा? के सी एल। सबसे पहले धातु का नाम लिखना है जो होगा पोटासियम, पोटासियम, और then हमको लिखना है धातु का नाम जो कि है क्लोराइड। क्लोराइड आयन है तो क्लोराइड लिख देंगे, ठीक है, तो पोटासियम क्लोराइड। दूसरा उदाहरण, सपोज हमको यहां से कैल्शियम, कैल्शियम लेना है और then हमको फ्लोरीन लेना है। क्या लेना है? फ्लोरीन, फ्लोरीन लेना है। तो कैल्शियम की valencey दो है, फ्लोरीन का एक है। क्रॉस करेंगे तो सी ए वन या सी ए वन को सी ए लिखेंगे, एफ टू। तो एक बात बताओ, कैल्शियम यहाँ धातु है कैल्शियम, तो यहाँ पर सिंपली लिखेंगे कैल्शियम सबसे पहले, देन एफ टू है तो इसको लिखेंगे फ्लोराइड। क्या लिखेंगे? फ्लोराइड लिखेंगे। तीसरा उदाहरण देखिए, आ जाओ जी, एक लेते हैं एल्यूमिनियम, चलो एल्यूमिनियम तीन वाला ना, एल्यूमिनियम, और यहाँ पर लेते हैं तुम्हारा बी आर। तो एल्यूमिनियम का valencey तीन है और इसका होता है एक। अगर इसका करे क्रॉस तो एल्यूमिनियम ए एल वन हो जाएगा और बी आर थ्री हो जाएगा। तो ये बेसिकली तुम्हारा जो बनेगा, यहाँ पर सबसे पहले एल्यूमिनियम लिखना है, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम, और बी आर को क्या लिखते हैं? ब्रोमाइड, जो तुम्हारा आयन वाले में भी नाम लिखा है, तो ये इसका नाम हो जाएगा तुम्हारा एल्यूमिनियम ब्रोमाइड। क्लियर है बात? क्लियर है इतनी बात है? चलो जी, अभी तक जितना भी हमने यौगिकों का निर्माण किया है वहां पर देखना हमने जितने भी यौगिक का निर्माण किया है उसमें एक प्लस वाला होगा, एक माइनस वाला होगा। ये तुम समझ लो कि जब भी यौगिक के निर्माण करने की बात होती है आयन से और संयोजकता से, तो प्लस माइनस के साथ यौगिक बन जाता है, माइनस माइनस के साथ यौगिक बन जाता है, लेकिन प्लस प्लस के साथ यौगिक का निर्माण नहीं होगा। इतना बात हमेशा ध्यान रखना, प्लस प्लस के साथ यौगिक का निर्माण नहीं होगा, माइनस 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 प्लस के साथ और माइनस माइनस के साथ यौगिक का निर्माण होगा। चलो जी अगले उदाहरण की बात करें, बहुत बढ़िया। तो ये तुमको स्पष्ट हो गया यहां से।
कि क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन के साथ हम यौगिकों का निर्माण कैसे करेंगे अलग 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 आयनों को लेकर के। कुछ और उदाहरण इसमें देख लेते हैं। देखो जरा, जैसे हम उदाहरण ले ले यहाँ पर, क्या ले ले उदाहरण जरा बताओ हमको, यहाँ से क्या उदाहरण हमारे पास बच जाता है प्लस वाला। आ जाओ जी, कुछ है ही नहीं ऐसा। एल्यूमिनियम ले लो, एल्यूमिनियम ले लेते हैं, देन एक लेते हैं SO3, SO3। तो एक बात बताओ, एल्यूमिनियम की संयोजकता तीन होता है हमको पता है, और SO3 की देखो सल्फाइट आयन की संयोजकता दो होता है, है ना, दो होता है। तो ये भी प्लस माइनस वाला ही है, क्रॉस कर लो। एल्यूमिनियम के साथ क्या आ जाएगा दो, और SO3 का यहां पर क्या आ जाएगा तुम्हारा SO3 का होल थ्राइस। तो एल्यूमिनियम देखो यहां पर सबसे पहले एल्यूमिनियम तो लिखेंगे ही, क्या लिखेंगे, एल्यूमिनियम लिखेंगे ही, और साथ ही साथ यहां पर तुमको लिखना पड़ेगा क्योंकि ये सल्फाइट आयन है ना SO3, तो लिखेंगे सल्फाइट। क्या लिखेंगे, एल्यूमिनियम सल्फाइट। ये बन गया तुम्हारा एल्यूमिनियम सल्फाइट। क्लियर है बात? चलो पांचवा नंबर का उदाहरण देखते हैं। जैसे यहां पर सपोज हम बेरियम लेते हैं, Ba ले लिया, इसकी valencey दो है। बेरियम के बाद सपोज हम ले लेते हैं NO3, NO3 और इसकी valencey है एक। देखो NO3 nitrate ion valency है। यहां से क्रॉस करो तो Ba1 हो जाएगा, मतलब Ba, और NO3 का लिखेंगे NO3, चूंकि टू आ रहा है तो ले लेंगे टू। तो इसका जो नाम हो जाएगा Ba का बेरियम, और NO3 को क्या लिखते हैं, NO3 देखो क्या क्या लिए थे बाबू, NO3, हाँ नाइट्रेट, तो हो जाएगा बेरियम नाइट्रेट। क्या हो जाएगा, बेरियम नाइट्रेट। क्लियर है बात? क्लियर है, बातें समझ में आ रही है? चलो बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार से तुम कितना भी चाहो क्या कर सकते हो, यौगिकों का निर्माण कर सकते हो अलग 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 आयनों और संयोजकताओं का प्रयोग करते हुए। तो यहाँ पर कुछ और उदाहरण देख लेते हैं, और अब जो बेसिकली देखेंगे हम वो बहुपरमाणविक आयन का, यानी कि एक से अधिक एक से अधिक परमाणुओं से बना जो आयन है उसके बारे में हम उदाहरण देखने वाले हैं कि उसमें हम लोग कंपाउंड यानी कि यौगिकों का निर्माण कैसे कर सकते हैं। तो उदाहरण नंबर एक है हमारा। पहले सपोज हम लेते हैं अमोनियम आयन, NH4 है, और इसका हम करा देते हैं, इसका हम करा देते हैं क्लोरीन से। तो यहाँ दोनों की संयोजकता एक ही है, क्रॉस करेंगे NH4 one Cl one, तो NH4 Cl, और इसका नाम क्या होगा, NH4 को बोलते हैं अमोनियम और Cl को बोलते हैं क्लोराइड। ठीक है जी, चलो दूसरा उदाहरण देखें हम। चलो दूसरा उदाहरण पकड़ते हैं हम, आ जाओ Cu, सी यू अच्छा सी यू की जो है ना अलग अलग संयोजकताएं होती है, देखो दो भी संयोजकता है और एक भी संयोजकता है। सपोज हम दो वाला पकड़ रहे हैं तो सी यू की संयोजकता दो हो जाएगा, और हम इसके अलावा संयोजकता दूसरा लेते हैं, तुम्हारा दूसरा ले लेते हैं SO4, क्या ले लेते हैं SO4, और इसका होता है भी दो, ये प्लस में होता है ये माइनस में होता है। क्रॉस कर लेंगे, क्रॉस कर लेंगे तो ये होगा सी you to और ये होगा SO4 का टू। देखो टू से टू कैंसिल आउट, तो सी यू एस ओ फोर क्या होगा, C U S O four. अब एक बात समझना, हमने सी यू जो पकड़ा था ना, किधर गया भाई साहब, हमने जो सी यू पकड़ा था, C U C U C U C U, किधर गया सी यू, हाँ ये है सी यू दो। तो यहाँ पर इसको बोलते हैं क्यूप्रिक आयन, क्या बोलते हैं, क्यूप्रिक आयन बोलते हैं या कॉपर टू बोलते हैं। तो यहाँ पर जो नाम होगा ना उसका क्यूप्रिक, क्यूप्रिक, सी यू का क्यूप्रिक लिखेंगे, SO4 का सल्फेट लिखेंगे, क्यूप्रिक सल्फेट या कॉपर सल्फेट भी जनरल सेंस में हम कॉपर टू सल्फेट इसका नाम हम लोग लिख सकते हैं। ठीक है, तीसरे उदाहरण की ओर चले, आ जाओ जी, कुछ और माथा पच्ची कर ले हम। चलो जी कुछ और माथा पच्ची करे क्या, जैसे देखो यहां से आयरन, आयरन को लो, तीन आयरन है, आयरन का जो valencey है तीन वाला हम लेते हैं, तो आयरन ले लिए, इसका valencey है तीन, और आयरन के साथ जो हम ले लेते हैं वो है एफ पी ओ फोर, क्या ले लेते हैं, P O four phosphate, P O four, और इसकी valencey है फोर, कितनी है, और फोर है क्या, थ्री है, इसकी भी valencey है थ्री। तो यहाँ पर देखो थ्री से थ्री तक क्या होगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो F E P O four ये हो जाएगा तुम्हारा, क्योंकि यहाँ भी एक यहाँ भी F E three O four ये हो गया। तो अभी देखो आयरन जो लिया था ना हमने थ्री वाला लिया था, और थ्री वाला का नाम क्या है, आयरन थ्री या फेरिक, तो आयरन थ्री फॉस्फेट, क्या लिखेंगे यहाँ पर इसका नाम, आयरन थ्री फॉस्फेट, या आयरन थ्री को लिखते हैं ferric, ferric phosphate, ferric phosphate, ये हम यहाँ पर इसको लिख सकते हैं। चलो जी आगे बढ़े, चौथे नंबर का उदाहरण यहाँ पर हम लेंगे। ठीक है, आ जाओ देखिए, हम्म जी क्या ले ले, क्या ले ले, क्या ले ले, चलो ले लेते हैं हम आयरन जिंक, जिंक ले लेते हैं, जिंक ले लेते हैं, और इधर हम ले लेते हैं सी ओ थ्री, क्या ले लेते हैं, सी ओ थ्री। अब जिंक और देखो इसका भी valencey दो है, इसका भी valencey क्या है, दो है, sanyojkta इसका भी देखो यहाँ से गौर से देखना ना, जिंक का दो और कार्बोनेट का भी दो, है ना। तो ये बेसिकली दो से दो खत्म, क्या बनेगा, जेड एन वन, तो जेड एन लिखेंगे, सी ओ थ्री वन तो सी ओ थ्री लिखेंगे। चलिए धातु का नाम लिखेंगे तो ये जिंक हो जाएगा, दूसरा है कार्बोनेट तो इसका कार्बोनेट कर देंगे, ये तुम्हारा नाम भी हो गया और काम भी हो गया। पांचवा उदाहरण देखिए, आ जाओ जी, क्या पकड़े बताओ जरा, पकड़ लेते हैं। अच्छा कार्बन का देख ले क्या, कार्बन और ऑक्सीजन का बता दो बाबू, कार्बन और ऑक्सीजन का बता दो। तो ऑक्सीजन का तुम्हारा माइनस दो होता है, तो दो हम लेंगे, और कार्बन का अगर ये ऑक्सीजन का माइनस दो ले रहे हैं तो कार्बन का प्लस क्या लेंगे, चार लेंगे। क्या लेंगे, प्लस चार लेंगे, ओह प्लस चार लेंगे। तो दो दूनी कितना हो जाएगा, चार। इसका मतलब सी के साथ वन जाएगा, सी ओ टू। यहां पर चूंकि दो, दो क्या है, दो ऑक्सीजन है, इसलिए कार्बन एक है तो कार्बन का कार्बन हो जाएगा। दो ऑक्सीजन के लिए हम लगाएंगे डाई, दो का डाई और ऑक्सीजन का ऑक्साइड। अच्छा यहां पर देखो कार्बन फिर से लेते हैं, कार्बन ऑक्सीजन। अब की बार देखो यहां से, अब की बार देखो इसका दो valencey है ऑक्सीजन का प्लस माइनस में, और कार्बन का देखो दो भी होता है, दो भी होता है, तो दो ले लेते हैं। अब की बार जो कंपाउंड बनेगा तुम्हारा छठे नंबर का, अब की बार जो कंपाउंड बनेगा सीओ बनेगा, तो सी फॉर कार्बन और ओ का होगा मोनोऑक्साइड, मोनोऑक्साइड। अब हमने पहले ही कहा था कि अगर कंपाउंड एक से अधिक बोल रहा बना बन रहा है उस स्थिति में डाइऑक्साइड मोनोऑक्साइड का प्रयोग करेंगे। अगर कंपाउंड एक ही बन रहा है तो उस स्थिति में डाइऑक्साइड मोनोऑक्साइड का प्रयोग हम लोग नहीं करेंगे। तो ये था तुम्हारा, इस प्रकार से अलग अलग सूत्रों का तुम क्या कर सकते हो, निर्माण कर सकते हो। ठीक है, देखते हैं आगे के, आगे का जो कॉन्सेप्ट है हमारा क्या है, मोल कॉन्सेप्ट। नहीं, मोल कॉन्सेप्ट से पहले कुछ और जरूरी बातें हैं जो हम करते हैं, then देखेंगे लास्ट में हम अपना मोल कॉन्सेप्ट।